बच्चों, आज मैं कौन सा पाठ पढ़ाऊँगी उससे पहले तुम बताओ कि जब तुम स्कूल का काम नहीं करते हो तो क्या बहाना बनाते हो?
पेट दर्द का।
नहीं, मैं तो सिर दर्द का बहाना बनाती हूँ।
सिर दर्द का क्यों?
पेट दर्द का बहाना बनाने पर मम्मा खिचड़ी खाने के लिए देती हैं।
और सिर दर्द का बहाना बनाने पर टीवी देखने को नहीं मिलता।
अच्छा बस बस, आज जो पाठ मैं पढ़ाने जा रही हूँ उस पाठ का नाम है Aise Aise और इसे लिखा है विष्णु प्रभाकर जी ने। और एक बात बताऊँ, इस पाठ में जो बच्चा है वह भी तुम लोगों की तरह बहाने बना रहा है। क्या उसने भी गृह कार्य नहीं किया? शायद ऐसा ही हुआ हो। चलो देखते हैं क्या हुआ। बेटा परेशान ना हो, अभी डॉक्टर को बुलाया है ना, जब तक डॉक्टर नहीं आते तब तक ये लो सिकाई कर लो। क्या कहीं इसने कुछ अंट तो नहीं खा लिया?
नहीं नहीं, बस एक केला और संतरा खाया था। पूरे दफ्तर में कूदता रहा। बस अड्डे आकर अचानक बोला, मेरे पेट में ऐसे ऐसे हो रहा है। मैंने पूछा, गड़गड़ होती है? तो बोला, नहीं। मैंने पूछा, चाकू सा चुभता है? लेकिन बस एक ही रट लगाए जा रहा था, ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है।
ऐसे ऐसे क्या होता है? कोई बीमारी तो नहीं हो गई? देखो कैसे बेचारे का चेहरा उतर गया है, हवाइयाँ उड़ रही हैं।
आ देखो, एकदम सफ़ेद पड़ गया है, खड़ा ही नहीं हो पा रहा है। बस में भी नाचता रहा और बोलता रहा, पेट में ऐसे ऐसे होता है।
माँ, ओ माँ, माँ। मेरे बेटे ना, सुनिए, देखिए डॉक्टर क्यों नहीं आए? इसकी तो तकलीफ बढ़ती ही जा रही है। मुझे ऐसा लगता है जैसे ऐसे ऐसे नाम की कोई बड़ी बीमारी हो गई है। हींग, चूरन, पिपरमिंट सब दे चुकी हूँ। बेटा, वैद्य भी आते ही होंगे।
हाँ, मैं मोहन का पिता ही बोल रहा हूँ। मोहन के पेट में दर्द है। जी नहीं, खाया तो कुछ नहीं, गिरा भी नहीं, बस ऐसे ऐसे कुछ हो रहा है, यही बता रहा है। नहीं नहीं, गिरा नहीं।
दस्त भी नहीं आया। हाँ हाँ पेशाब तो किया। जरा जल्दी आइए डॉक्टर साहब।
तभी पड़ोस के लाला दीनानाथ घर के अंदर आते हैं और मोहन ज़ोर से कराहता है। उसे क्या हो गया था मैम? यही तो जानेंगे हम इस पाठ में। माँ, ओ माँ, उल्टी जैसा लग रहा है। हाय हाय, पेट में ऐसे ऐसे हो रहा है। माँ मोहन के कमर को सहलाती हैं और कहती हैं, न जाने क्या हो गया मेरे बेटे को। दोपहर तक भला चंगा था, अब देखो कैसे पड़ा हुआ है, वरना यह कब बिस्तर पर पड़ा रहने वाला था। हर वक्त घर सर पर उठाए रखता था।
जी घर क्या पड़ोस को भी गुलजार किए रहता था। इसे छेड़, उसे पछाड़, इसे मुक्का, उसे थप्पड़, यहाँ वहाँ हर कहीं मोहन ही मोहन।
अब तो बेचारा कैसा थक गया है। मुझे तो डर है कि कल स्कूल कैसे जाएगा।
मैं वैद्य से कह आया हूँ, वे आते ही होंगे, अभी थोड़ी देर में ठीक कर देंगे।
वैद्य ने आते ही नाड़ी देखी, जीभ देखी और बताया कब्ज है। मल रुक जाने के कारण वायु बढ़ गई है, इसीलिए ऐसे ऐसे हो रहा है। तुम्हें पता है, जब मोहन ओ करता है तो वैद्य खुश होकर कहते हैं, मैं समझ गया बीमारी, समझ गया बीमारी। अभी पुड़िया भेजता हूँ, आधे आधे घंटे पर गर्म पानी से दे दीजिएगा। एक दो तीन दस्त आएगा, बस उसके बाद ऐसे ऐसे बीमारी ऐसे भागेगी जैसे गधे के सिर से सींग। और वैद्य के जाते ही डॉक्टर साहब आ जाते हैं।
हेलो मोहन, ये ऐसे ऐसे क्या कर लिया तुमने बेटा? पर उसे हुआ क्या था मैम?
क्या वह बहाने बना रहा था? मुझे क्या पता। हाँ, डॉक्टर ने जीभ पेट सब देखकर कहा,
हम्म चेहरा तो बता रहा है इसे काफी दर्द है। असल में आजकल कई तरह के दर्द चल रहे हैं। कॉलिक पेन तो नहीं, और हो सकता है कि पेट में कोई फोड़ा हो गया हो, या फिर कब्ज या बदहजमी भी हो सकती है। कोई बात नहीं, मैं दवा भेजता हूँ। कई बार हवा रुक जाने से भी तकलीफ होती है। तो क्या कहानी खत्म हो गई?
अरे नहीं नहीं, अब जब डॉक्टर चले जाते हैं तो पड़ोसन आती हैं। पड़ोसन क्यों? क्या पड़ोसन डॉक्टर हैं? हम्म पड़ोसन तो डॉक्टर नहीं है। चलो देखते हैं क्या होता है। ना जी, इतनी नई नई बीमारियाँ निकली हैं, देख लेना यह कोई नया दर्द होगा। राम मारी बीमारियों ने तंग करके रख दिया है, नए नए बुखार निकल आए हैं। बात यह है कि अब खाना पीना तो रहा नहीं।
अच्छा, पड़ोसन ने तो डरा ही दिया।
हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो तुम, लेकिन तभी मास्टर जी आ गए।
अरे भाई, सुना है मोहन के पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। देखूँ तो जरा। हाँ, चेहरा भी उतरा है। दादा, कल तो स्कूल जाना है, तुम्हारे बिना तो क्लास में रौनक ही नहीं रहेगी। क्यों माताजी, आपने क्या खिला दिया इसे?
नहीं नहीं मास्टर जी, खाया तो कुछ नहीं बेचारे ने। हाँ अभी वैद्य व डॉक्टर आए थे, दवा भेज देंगे तो ठीक भी हो सकता है।
माताजी, <laughs> मोहन की दवा वैद्य और डॉक्टर के पास नहीं है। इसकी बीमारी मैं जानता हूँ।
सच मास्टर जी, क्या है ये बीमारी?
क्यों, क्या मोहन को होमवर्क न करने का बहाने वाला दर्द था?
<laughs> हाँ, उसे भी तुम लोगों जैसे बहाने वाला ही दर्द था। फिर फिर क्या हुआ? फिर फिर मोहन चुप रहा तो मास्टर जी ने सबको बताया कि यह कोई दर्द वर्द नहीं है, बस ऐसे ऐसे काम न करने का ही डर है।
हाँ हाँ, फिर तो उसकी खूब पिटाई हुई होगी।
उसने तो अपना मुँह चादर में छिपा लिया।
दरअसल मोहन ने महीने भर मौज की, स्कूल का काम रह गया, बस डर के मारे पेट में ऐसे ऐसे होने लगा। अच्छा उठिए साहब, आपके ऐसे ऐसे की दवा मेरे पास है, स्कूल से आपको दो दिन की छुट्टी मिलेगी।
मोहन तो बड़ा बहानेबाज निकला। तुम्हें पता है मोहन की माँ ने क्या कहा तब? मोहन की माँ ने कहा, तेरे पेट में तो बहुत बड़ी दाढ़ी है, मेरी तो जान ही निकल गई थी, पंद्रह बीस रुपए खर्च हुए सो अलग। तभी मोहन के पापा आते हैं और आश्चर्यचकित होकर पूछते हैं, क्या हुआ? अब क्या बताएँ क्या हुआ, ये पेट का दर्द नहीं है, बल्कि स्कूल का काम न करने का बहाना है, उसकी वजह से ये डर गया है। इसने तो आज हम सबको डरा ही दिया था।
हैं?
दवा की शीशी हाथ से छूटकर फर्श पर गिर पड़ती है। एक क्षण के लिए सब ठगे से मोहन को देखते रहते हैं, फिर सब हंस पड़ते हैं। ये तो बहुत मज़ेदार पाठ है मैम।
ऐसा लगता है जैसे हमारी ही बातें कही गई हों।
हम्म तो अब समझ में आया कि टीचर को बुद्धू बनाना आसान नहीं है। जी मैम। कुछ दिनों बाद अपने अगले पाठ के साथ फिर मिलेंगे। तब तक स्वस्थ रहो और खुश रहो। धन्यवाद।